हेलो दोस्तों, मेरा नाम maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल techie help tips. इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपका टिकट RLWL है तो इसका मतलब क्या होता है और कितने नंबर तक अगर आपका टिकट RLWL है तो आपका टिकट कंफर्म हो जाएगा। इस टिकट के लेके काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन रहती है, तो आज हम RLWL के बारे में डिटेल में जानेंगे। तो जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि RLWL का मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है remote location waiting list. Example के तौर पे आपने एक टिकट निकाला, जो ट्रेन चलेगी प्रयागराज से लेके मुंबई तक। अब प्रयागराज से मुंबई के बीच में बहुत सारे आपके रिमोट लोकेशन स्टेशंस होंगे। इसी रिमोट लोकेशन स्टेशंस को कहा जाता है RLWL। तो आपने टिकट निकाला, लेकिन वो टिकट आपका मिला आपको RLWL और जिसका नंबर एग्जाम्पल के तौर पे है 32। मीन्स आपका टिकट है RLWL और उसका नंबर है, वेटिंग नंबर है। तो कैसे ये टिकट कंफर्म होगा? जो भी रिमोट लोकेशन स्टेशंस होती हैं वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो ट्रेन है वो 5 मिनट ही रुकती है, उससे ज़्यादा नहीं रुकती है, इसीलिए उसको RLWL कहा जाता है, रिमोट लोकेशन की जो स्टेशंस होती हैं। अब यहाँ पे अगर आपका टिकट मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे 32 है, तो चांसेस क्या होंगे कि ये टिकट कंफर्म होगा या नहीं होगा, कंफ्यूजन काफ़ी ज़्यादा रहती है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपका टिकट 34, 20, 14 इस तरीके से RLWL है, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी ये बनती है कि अगर आपका रूट, जिस रूट पे आप सफ़र कर रहे हैं वो रूट पे ज़्यादा भीड़ नहीं रहती है तो चांसेस आपके बढ़ जाएंगे, और अगर रश काफ़ी ज़्यादा रहता है ऑल द टाइम तो वहाँ पे आपको काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है, टिकट आपका कंफर्म ना हो। लेकिन आपको अगर वहाँ पे रश ज़्यादा नहीं रहती है नॉर्मल टाइम पे, लेकिन फेस्टिव सीजन्स के टाइम पे वहाँ पे रश ज़्यादा रहती है, तो तब भी आपका टिकट कंफर्म होने में दिक्कत आ सकती है। तो इस बेसिस पे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर आप नॉर्मल टाइम पे सफ़र कर रहे हैं और आपका टिकट 8-10 RLWL waiting है तो ये टिकट कंफर्म होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। लेकिन यहीं पे अगर आप फेस्टिव सीजन में सफ़र कर रहे हैं तो बहुत ही मुश्किल होगा कि ये टिकट आपका कंफर्म हो पाए। तो जी हाँ, ध्यान रखें कि अगर आपका टिकट RLWL waiting में है और वहाँ पे वो 7 या 8 नंबर से ज़्यादा है तो आपके चांसेस काफ़ी कम हो जाएंगे यहाँ पे कंफर्म होने के। और यहीं पे अगर AC का टिकट RLWL होगा तो वहाँ पे तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे अगर 2-3 RLWL waiting है तभी आपका टिकट कंफर्म हो सकता है, अदरवाइज कंफर्म नहीं हो सकता है। बट इन सब चीज़ों में इन क्लॉज को ज़रूर आप ध्यान में रखें कि आप किस टाइम पे सफ़र कर रहे हैं और रूट कैसा है। अगर आपका बिजी रूट ऑलवेज रहता है तो वहाँ पे आपको ज़्यादा दिक्कत आएगी, अगर आपका बिजी रूट नहीं है तो वहाँ पे आपको दिक्कत कम आएगी। बट अगर आप फेस्टिव सीजन में सफ़र कर रहे हैं तो उस टाइम पे भी आपको दिक्कत बहुत ज़्यादा हो सकती है। अब आपको समझ में आ गया होगा RLWL का मतलब क्या होता है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर करें।